वसंत पंचमी हर साल मागशुक्ल पंचमी को वसंत पंचमी मनाई जाती है माशरस्वती विद्या, बुद्धी, ज्यान और फाणी की देवी है माशरस्वती की महिमा और पभाव असीम है इस दिन माशरस्वती की पूजा अर्चना कर उनसे विद्या और बुद्धी का आशिरवाद मांगा जाता है ऐसा कहते हैं कि इसी दिन माशरस्वती ब्रह्मा जी के मुख से प्रकट हुई थी और हाँ पूरे साल को छे मौसमों में बाटा गया है जिसमें वसंत लोगों का सबसे मनचाहा मौसम है जब फूलों पर बहार आ जाती है खेतों में सरसों का फूल मानों सोना जैसे चमकने लगता है जों और गेहूं की बालियां खिलने लगती है और हर तरफ तितलियां मंडराने लगती है भर भर भौरे भवरने लगते हैं वसंत रितों का स्वागत करने के लिए माग महिने के पाँचवे दिन एक बड़ा जस्न मनाया जाता है तो आए हम भी वसंत पंचमी का स्वागत करते हैं एक सुन्दर सरस्वदी वंदना के साथ माशार दे तुम्याना होगा वीडा मधुर बजाना होगा माशार दे तुम्याना होगा मेरे मन मंदिर में मैयाना होगा माशार दे तुम्याना होगा वीडा मधुर बजाना होगा सारे गामा पाधा निसा मैया मैं तो जानूना साते सुरो को मैया मैं तो पह जानूना सारे गामा पाधा निसा मैया मैं तो जानूना साते सुरो को मैया मैं तो पह जानूना किरितन में मैया तुम्या आना होगा वीडा मधुर बजाना होगा माशार दे तुम्याना होगा वीडा मधुर बजाना होगा तू ही अंबे तू ही जौला तू ही महाकाली मा भक्तों की अंबे मैया करती रखवाली मा तू ही अम्बे तू ही ज्वाला तू ही महाकाली मा भगतों की अम्बे मैया करती रखवाली मा जोती में तुझ को समाना होगा वीडा मधुर बजाना होगा मा शार दे तुन्याना होगा वीडा मधुर बजाना होगा तेरे बिन मैया मेरी साधना धुरी है सबसे पहले मैया तेरी वंदना जरूरी है तेरे बिन मैया मेरी साधना धुरी है सबसे पहले मैया तेरी वंदना जरूरी है ताल से ताल मिलाना होगा वीडा मधुर बजाना होगा माशार दे तुन्याना होगा वीडा मधुर बजाना होगा वीडा मधुर बजाना होगा वीडा मधुर बजाना होगा